जिस तरह से चाय गिरने पर दाग लग जाता है, उसी तरह से मनुष्य का चरित्र भी है। जब जब चरित्र गिरता है तो दाग लगता है, और जब वो दाग लगता है, क्योंकि आपके अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति के लिए आप ये भी भूल जाती है कि आपने अपने घर को तो बर्बाद किया है, उसी के साथ साथ आप दूसरे का घर भी बर्बाद कर रही हैं। और इतना ही नहीं, जब दूसरे का घर बर्बाद होता है तो उसका प्रभाव बहुत बड़े स्तर पर समाज पर भी पड़ता है और जो लोग समाज में काम करते हैं उन पर भी पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उन लोगों को भी लोग संदेह की दृष्टि से देखने लग जाते हैं। तो इस धम्म आपको सही जीवन जीने का तरीका सिखाता है। धम्म आपके जीवन में बहुत अच्छी अच्छी बातों को लेकर आता है और आपका विकास करता है। लेकिन हम कभी भी उस धम्म पर ना जाकर बल्कि सांप्रदायिकता पर जाकर बात करते हैं, और जिसके कारण हम अपने चरित्र के साथ साथ में दूसरे के चरित्र को भी हनन करने का काम करते हैं। जय भीम, नमो बुद्धाय। आप देख रहे हैं NB NEWS 24x7 नीलम बौद्ध के साथ। साथियों, आज मैं बात करूंगी कि एक सामाजिक व्यक्ति का चरित्र किस तरह का होना चाहिए। जब एक व्यक्ति समाज में काम करता है तो उन्हें किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए ताकि उसके काम पर किसी भी तरह का लांछन ना लगाया जा सके। यदि आप छल कपट से कोई भी काम करते हैं तो वो ज्यादा लंबे समय तक नहीं टिकता। उसकी बुनियाद इतनी कमजोर होती है कि एक आंधी का झोंका भी उसको गिरा देता है। इसी तरह से साथियों, मनुष्य का चरित्र है। जब व्यक्ति समाज में निकलता है तो उसे अपनी इंद्रियों पर किस तरह से काबू रखना चाहिए ताकि समाज में वो एक आदर्श स्थापित कर सके और दूसरों के लिए आदर्श बन सके। लेकिन कहीं ना कहीं आज हम देख रहे हैं कि इस भौतिकवाद की चकाचौंध में आकर व्यक्ति अपने चरित्र का ही हनन करता जा रहा है। साथियों, जिस तरह से चाय गिरने पर दाग लग जाता है, उसी तरह से मनुष्य का चरित्र भी है। जब जब चरित्र गिरता है तो दाग लगता है, और जब वो दाग लगता है तो उसको लाखों करोड़ों रुपए की चमक भी फीका नहीं करती। चरित्र चरित्र के बहुत बड़े मायने हैं। कहने के लिए बहुत छोटा शब्द है चरित्र, लेकिन चरित्र चरित्र एक तरह से मैं कहूं कि पूरी तरह से अपनी इंद्रियों को संयमित करके और संयम व्यवहार के साथ में आपको प्रत्येक व्यक्ति के साथ में सम्यक व्यवहार करना है, तभी आप अपने चरित्र को नियंत्रित कर पाएंगे। और लोगों से जब विश्वास उठता है तो तब तब साथियों चरित्र का हनन भी होता है। गवाई हुई दौलत आप फिर से कमा सकते हैं, गिरा हुआ मकान आप फिर से बना सकते हैं, जीर्ण शीर्ण अवस्था में गिरा हुआ मंदिर आप फिर से खड़ा कर सकते हैं, फटे हुए वस्त्रों को आप दोबारा से सिल सकते हैं, छूट गए मित्र जीवन में उन्हें दोबारा से पा सकते हैं। लेकिन आपका चरित्र एक बार गिरा तो उसे दोबारा पाना बहुत ही असंभव हो जाता है।
इसलिए साथियों, चरित्र पर आपको बहुत ज़्यादा काम करना चाहिए और इसके लिए हमें ध्यान साधना करनी चाहिए और हमें बुद्ध के द्वारा दिए गए उन पांच सीलों को धारण करना चाहिए और उन पांच सीलों को अपने जीवन में धारण करके और उन्हीं पांच सीलों से हमें अपने दिन की शुरुआत करनी चाहिए और संध्या तक उन सीलों का हमें पालन भली भांति करना चाहिए और संध्या में एक बार फिर हमें रिमाइंड करना चाहिए कि क्या हमने जो सील सुबह ग्रहण किए थे उसमें से हमने कोई सील तोड़ा तो नहीं। अगर तोड़ा है तो कल संकल्प ले कि कल जो सील आपने तोड़ा, कल की दिनचर्या में वो सील ना टूटे। अक्सर हमने सुना है कि पुरुष चरित्र, लेकिन मैं यहाँ पर स्पष्ट कर दूं कि एक महिला के चरित्रहीन हुए बिना एक पुरुष चरित्रहीन नहीं हो सकता और एक पुरुष के चरित्रहीन हुए बिना एक महिला चरित्रहीन नहीं हो सकती।
चरित्रहीन होते हैं।
इसलिए दोनों की जिम्मेदारी बनती है कि अपने सम्यक व्यवहार का परिचय देते हुए समाज में विचरण करें ताकि लोग आप पर उंगलियां ना उठा सकें। लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि जिस तरह से पुरुष महिला के चरित्र के साथ में खिलवाड़ करता नजर आ रहा है, वहीं दूसरी तरफ महिलाएं भी किसी से पीछे नहीं हैं। साथियों, बहुत सारी घटनाएं समाज में देखने को मिलती है, सुनने को मिलती है कि किस तरह से अविवाहित महिलाएं ही नहीं बल्कि विवाहित महिलाएं भी किस तरह पुरुषों की भावनाओं के साथ में खिलवाड़ करती नजर आती हैं। अपने निजी स्वार्थों के लिए वो अपने जीवन साथी तक को धोखा दे देती हैं, दूसरे के साथ संबंध बना लेती हैं और दूसरे के साथ संबंध बनाकर फिर अपने जीवन साथी को भी परेशान करती हैं। और इतना ही नहीं, जब दूसरे पुरुष से भी उसका मन भर जाता है तो वो तीसरे पुरुष के साथ में अपने संबंध स्थापित कर लेती हैं। लेकिन वो कभी भी अपनी स्त्री अस्मिता की तरफ मुंह मोड़ कर भी नहीं देखती कि आखिर मैं क्या हूं, मेरी क्या गरिमा है, मेरा क्या गौरव है। वो उस गौरव को कुचलते हुए साथियों अपने निजी स्वार्थों के लिए अपने चरित्र तक को बेचने का काम करती है। तो खाली ये कहना कि पुरुष चरित्रहीन होते हैं, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। आज आए दिन कोर्ट में बहुत सारे केस ऐसे आपको देखने को मिल जाते हैं जिसमें कि महिला अपने पुरुष साथी को फंसाकर लाखों रुपए उस पर क्लेम कर देती है, झूठे केस दर्ज कर देती है। अब आप सभी ये सोच रहे होंगे कि आखिर महिलाएं इस तरह से क्यों करती हैं या पुरुष इस तरह से क्यों करते हैं। साथियों, इसका सीधा-सीधा कारण है कि अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति करना। क्योंकि जब व्यक्ति समाज में रहता है, अच्छा भला बुरा देखता है, अपने चरित्र की चिंता करता है, अपने विश्वास की चिंता करता है, तो कभी भी वो भूलकर इस तरह की घटनाओं को अंजाम नहीं देता है। लेकिन जब व्यक्ति सिर्फ अपना और सिर्फ अपना ही देखता है तो इस तरह की एक नहीं, दो नहीं, बल्कि न जाने कितनी घटनाओं को अंजाम देता है और समाज में जो गंदी मानसिकता है उसको भी फैलाने का काम करता है।
जब एक व्यक्ति गलत काम करता है तो उस व्यक्ति से बहुत सारे लोग भी गलत कामों को सीखने की प्रेरणा लेते हैं। लेकिन ये बहुत कम देखा जाता है कि जब व्यक्ति अच्छा काम करता है तो उससे बहुत भारी संख्या में लोग अच्छा काम करने की सीख ले, लेकिन गलत चीज़ों को समाज बहुत जल्दी धारण करता है। हम समाज में देखते हैं कि किस तरह से आज अभद्र गालियों का इस्तेमाल भी होता है, किस तरह से एक दूसरे के चरित्र पर कीचड़ उछालने का काम किया जाता है, किस तरह से एक व्यक्ति अपने आप को बचाने के लिए दूसरे व्यक्ति के चरित्र पर कितना भी बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा देता है। और आज ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आज हमारे अंदर संस्कार नहीं है, आज हमारे अंदर धर्म का आचरण नहीं है। अगर आज हम अपने अंदर धर्म का आचरण लेकर आते हैं, अपने अंदर सीलों को लेकर आते हैं और उनको अपने जीवन में उतारते हैं, तो आपको इस तरह की घटनाएं देखने को नहीं मिलेंगी। लेकिन विडंबना यह है कि आज हम धर्म को सिर्फ धोने का काम कर रहे हैं, आज सिर्फ धर्म की हम जय जयकार कर रहे हैं। एक मनुष्य के जीवन में धर्म का क्या महत्व है या उसके क्या फायदे हैं, हम इस पर कभी चर्चा नहीं करते, बल्कि हम धर्म को कहीं ना कहीं उल्टा सीधा बताकर पल्ला झाड़ते नजर आते हैं। अगर सही रूप से हम धर्म को समझे तो धर्म आपके जीवन को अनुशासित करता है, धर्म आपके जीवन में अनुशासन पैदा करता है, धर्म आपको सही जीवन जीने का तरीका सिखाता है, धर्म आपके जीवन में बहुत अच्छी अच्छी बातों को लेकर आता है और आपका विकास करता है। लेकिन हम कभी भी उस धर्म पर ना जाकर बल्कि सांप्रदायिकता पर जाकर बात करते हैं, और जिसके कारण हम अपने चरित्र के साथ साथ में दूसरे के चरित्र को भी हनन करने का काम करते हैं। साथ ही चरित्र उस शीशे की तरह है जो एक बार टूट गया तो आप लाख कोशिश कर लीजिए आप उसे जोड़ नहीं पाएंगे, और जोड़ भी दिया तो उसमें बहुत सारे निशान बन जाएंगे। तो ये बहुत जरूरी हो जाता है कि एक सामाजिक व्यक्ति को, जो कि समाज के बीच में जाकर काम करता है, समाज के बीच में जाकर कैडर देता है, समाज के बीच में जाकर बहन बेटियों को समझाने का काम करता है, उस व्यक्ति को अपने चरित्र पर किस तरह से काम करना है ये बहुत जरूरी हो जाता है। और यहाँ पर मैं खासकर उन महिलाओं से भी कहना चाहूंगी जो अपने निजी स्वार्थों की सिद्धि करने के लिए अपने परिवार को उजाड़ कर दूसरे लोगों के घरों को भी उजाड़ने का काम करती हैं। आप इस तरह के काम ना करें। अगर आपको अपने निजी शौक पूरे करने हैं, अपने निजी स्वार्थ पूरे करने हैं, तो आप अपनी मेहनत से कीजिए, आप मेहनत कीजिए, मजदूरी कीजिए, काम कीजिए, नौकरी कीजिए, किसी का घर बिगाड़ कर अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति मत कीजिए, क्योंकि आपके अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति के लिए आप ये भी भूल जाती है कि आपने अपने घर को तो बर्बाद किया है, उसी के साथ साथ आप दूसरे का घर भी बर्बाद कर रही हैं। और इतना ही नहीं, जब दूसरे का घर बर्बाद होता है तो उसका प्रभाव बहुत बड़े स्तर पर समाज पर भी पड़ता है और जो लोग समाज में काम करते हैं उन पर भी पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उन लोगों को भी लोग संदेह की दृष्टि से देखने लग जाते हैं। तो इसलिए जरूरी बन जाता है कि हमें अपने चरित्र का अच्छा निर्माण करना चाहिए। और जो लोग यहाँ पर दूसरे लोगों के चरित्र पर सवाल खड़ा करते हैं कि इसका चरित्र ठीक नहीं है, पहले स्वयं के चरित्र का आकलन करें, पहले स्वयं देखें कि मेरा चरित्र कैसा है, क्या मैं समाज में विचरण करने लायक हूँ, क्या मैं समाज में काम करने लायक हूँ, क्या मैं समाज में विश्वास स्थापित करने लायक हूँ। अगर आप ऐसे हैं तो आपको दूसरे लोगों को भी सहयोग करना चाहिए और इसी के साथ साथ आपको एक सभ्य व नैतिक समाज का निर्माण करना चाहिए और दूसरे लोगों को भी प्रेरित करना चाहिए कि वो भी अपने आसपास एक सभ्य व नैतिक समाज का निर्माण करें, ताकि जो लोग चरित्रहीन होते हैं, चाहे उसमें महिला है या पुरुष है, उनको रोका जा सके, उनको बचाया जा सके और उनको एक सभ्य व नैतिक समाज देकर उनका सही तरीके से विकास किया जा सके। जय भीम, नमो बुद्धाय। मेरा चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NB NEWS 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं। जय भीम।